हाय दोस्तों, welcome to Reshmi designer channel. आज मैं आप लोग को दो मीटर कपड़े से कुर्ती कटिंग बताऊंगी। ये पार्ट मैंने कोटी के लिए रखा है, बगल में स्लीव्स के लिए और नीचे से घेर के लिए। ये हम Nayra kurti बना रहे हैं। कोटी के लिए मैंने तेईस इंच चौड़ाई और सोलह इंच लंबाई का फैब्रिक अलग करके इस तरह से कट करके रख लिया। अब स्लीव के लिए मैंने साढ़े उन्नीस इंच चौड़ाई ली है और लंबाई हमारी वही सोलह इंच रहेगी। इस तरह से दो मीटर से सुंदर सी कुर्ती बन जाती है नायरा वाली। और नीचे के घेर के लिए मैंने इकतीस इंच की चौड़ाई रखी है इसमें, क्योंकि हम प्लेट्स बनाएंगे, और लंबाई हमारी साढ़े सत्ताईस इंच है। इसको अलग कर लेंगे हम इस तरह से। और थोड़ा सा हमारा फैब्रिक ये देखिए ये एक्स्ट्रा बच गया, इसे हम कुछ अलग से बनाएंगे, आपको वीडियो के एंड में दिखाएंगे, तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और अब हम कोटी कटिंग करेंगे। सात इंच हमारा नेक और शोल्डर का हो गया, साढ़े छः इंच आर्म होल। बाकी ये सब मेजरमेंट आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। ये मैं छत्तीस इंच की नाप की कुर्ती बना रही हूँ। दस इंच यहाँ से मैंने लिया है फिटिंग का निशान और नीचे से साढ़े आठ इंच। उसके बाद अब हम इसे सीधा कर लेंगे इस निशान को। ये हमारा फिटिंग का निशान है, तो अगर हम कटिंग करेंगे तो आगे से करेंगे, दो इंच एक्स्ट्रा रखकर। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये जो हमने सर्कल बनाया था ये सर्कल काटेंगे आर्म होल का, और लास्ट में थोड़ा सा बस आगे का ही काटेंगे, क्योंकि हमने तो फिटिंग का निशान लगाया तो उस निशान पे हमें कट नहीं करना है। आगे इस तरह से थोड़ा सा हमें छांट देना है बस। ये हमारी कोटी की कटिंग हो गई है। अब हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो ये मैंने स्लीव्स का कपड़ा ले लिया, इसको वन बाई फोर्थ फोल्ड में कर लेंगे। फोर फोल्ड में ही करके हम स्लीव काटते हैं हमेशा, फोर फोल्ड में करके ही हम कोटी भी कट करते हैं। कुर्ती भी हो तो फोर फोल्ड में ही कट होती है। इस तरह से रखेंगे और ये तीन इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से इस तरह से गोलाई दे देंगे। नीचे मैंने आठ इंच पे निशान लगाया है, देख सकते हैं आप, ये देखिए। और अब इस निशान को हम कट कर लेंगे इस तरह से। पहले ये गोलाई कट करेंगे। ये चिकनकारी है कढ़ाई, तो इसमें थोड़ा सा कट करने में दिक्कत जा रही है। उसके बाद इस तरह से हम तिरछा ये कट कर लेंगे। ये मेरा मार्जिन वाला निशान है, फिटिंग का नहीं है।
उसके बाद आगे से थोड़ा सा छांट देंगे, जो कम वाला पार्ट रहेगा यही हमें कुर्ती में आगे की साइड रखना है। हमारी स्लीव्स कट हो गई हैं, ये सब पूरी कटिंग हो गई है। तो ये देखिए हमारी कुर्ती बन के रेडी हो गई है। तो आपको कैसी लगी? अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, मैंने कहा था ना छोटे से टुकड़े से मैं कुछ लास्ट में बनाकर दिखाऊंगी। ये देखिए मैंने छोटे से बेबी की फ्रॉक बनाई है। तो आपको ये फ्रॉक कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching, bye bye.